हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का beginners Bank चैनल पर। तो आज हम आपके लिए बहुत ही special and important video modern history का लेकर के आए हैं, यानी कि आधुनिक इतिहास। अगर मैं अपनी बात आपको बताऊं तो आज से चार साल पहले तक मुझे इतिहास के नाम से ही डर लगता था, मुझे हिस्ट्री बिल्कुल ही समझ में नहीं आती थी। फिर मैंने सोचा कि इसका कारण क्या है, क्या कारण है कि मुझे हिस्ट्री कुछ नहीं समझ में आती और ना ही मन करता है पढ़ने का। तो मैंने पाया कि किसी भी बीमारी का इलाज करने के लिए सबसे पहले उस बीमारी का कारण जानना पड़ता है। मैंने भी कारण जानने की कोशिश की और मुझे पता चला सबसे बड़ा रीज़न तो यही है कि हिस्ट्री को कोई इंटरेस्टिंग तरीके से पढ़ाते नहीं। अब इंटरेस्टिंग का मतलब क्या होता है? इंटरेस्टिंग का मतलब ये होता है कि अगर हम कोई कहानी के फॉर्म में चीज़ों को समझें, एक तरीके से जानें, एक पूरी बात को स्टार्टिंग से समझने की कोशिश करें और एंड तक जाएं, तो बात कितनी भी हार्ड हो कहानी के माध्यम से ईजी लगती है, सरल लगती है। जैसे कि मैथ्स एग्जाम्पल से बहुत ईजी हो जाती है। तो बस मैंने भी वही किया और आधुनिक इतिहास और Modern History मुझे समझ में आने लगी। तो आज मैं आपके लिए भी वही अपना तरीका ले करके आई हूँ। आपको बस कमेंट में इतना बताना है कि आपको मेरा तरीका कैसा लगा और आपको पसंद आया या नहीं और आपको समझ में आया कि नहीं। अगर आपको Modern History का मेरा ये लेक्चर पसंद आए और मेरे हैंड रिटन नोट्स भी आपको अच्छे लगे जो कि आपको मिल जाएंगे, तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं और ये ज़रूर बताइएगा कि आगे आप ऐसे और वीडियो चाहते हैं या नहीं। अगर आपको पसंद आया और समझ में आया तो हम Modern History को पूरा कवर करेंगे। तो कमेंट अपना ज़रूर दें और वीडियो यदि पसंद आए तो लाइक भी करें। तो चलिए अब लेट नहीं करते, शुरू करते हैं। जब आप Modern History की शुरुआत करेंगे तो सबसे पहले आपको देखना होगा भारत में यूरोपियों का आगमन, arrival of British in India, यानी सबसे पहले जो ब्रिटिश इंडिया में आए थे, आधुनिक इतिहास वहीं से स्टार्ट होता है। अब कभी-कभी विचार आप कीजिए कि ये आधुनिक इतिहास वहीं से क्यों स्टार्ट होता है। तो देखिए, इतिहास का मतलब होता है पुरानी बातें, पुरानी चीज़ें, और आधुनिक का मतलब होता है जो हाल ही में हुआ हो। तो अगर आप चेक करेंगे तो सबसे पहले जब विकास हुआ तो प्राचीन भारत आया, एंसाइंट हिस्ट्री, तो उसमें तो वही पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, ये सब स्टोन एज, कॉपर एज, यही सब आता है, क्योंकि वहाँ से हमारी जो जीवन शैली है उसका निर्माण होना स्टार्ट हुआ। फिर उसके बाद आया हमारा मध्यकालीन इतिहास, यानी कि मिडिवल हिस्ट्री। अब उसमें जो बीच की घटनाएं हुई, जैसे मुगल आए, मराठा आए, बहुत से लोग आए, उनके बारे में आया। और लास्ट में इतिहास में हमारे ब्रिटिशर्स आए और ब्रिटिशर्स ने इतना परेशान किया, इतना परेशान किया कि उसके बाद कई महत्वपूर्ण चीज़ें हुई। इंडिया की असली ताकत तभी पता चली जब उस पर कोई विपदा आई। और इसीलिए हम समझ में भी आता है इतिहास से कि अगर हम कठिनाइयों में आते हैं तो कहीं ना कहीं अपनी ताकत का एहसास भी हो जाता है।
तो बस इसीलिए मॉडर्न हिस्ट्री को हम यूरोपियों के आगमन से पढ़ते हैं, क्योंकि वही वो फेज़ है जहाँ जो हिस्ट्री भी है लेकिन मॉडर्न भी है, क्योंकि लास्ट में ही घटित हुई। उसके बाद तो इंडिया आज़ाद हो गया और आज़ाद भारत में हम तब से रह रहे हैं, तो फिर वो हिस्ट्री का पार्ट कैसे हो गया, वो तो कॉन्स्टिट्यूशंस का पार्ट आ गया। तो बस सब्जेक्ट कैसे बना मैंने आपको बहुत ही ईजी समझाया, पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें। तो चलिए सबसे पहले हम जानते हैं कि भारत का यूरोपियों में आगमन कैसे कैसे हुआ, तो इसको हम बाद में देखेंगे। सबसे पहले हम नेक्स्ट स्लाइड देखेंगे जिसमें मैंने बहुत सुंदर सा डायग्राम बनाया। बताइएगा कि मेरी ड्राइंग भी अच्छी है या नहीं। देखिए ये यहाँ पर नॉर्थ अमेरिका है, ये है हमारा साउथ अमेरिका, ये है स्पेन, ये है पुर्तगाली, ये है यूरोप, ये है टर्की और ये हमारा इंडिया। और इंडिया के बगल में ये हिंद महासागर, ये तो आप जानते ही हैं। तो हुआ ये कि यूरोप के लोग इंडिया में आना चाहते थे। क्यों आना चाहते थे? व्यापार करने आना चाहते थे। अब कोई बाहर की कंपनी हमारे भारत में आएगी तो व्यापार करने के उद्देश्य से आएगी, पैसा ही कमाने के उद्देश्य से आएगी। अब आप भी अगर बाहर पढ़ने जाते हैं या फिर बाहर कमाने जाते हैं तो आपका यही तो मोटिव होता है, यही तो उद्देश्य होता है कि मुझे पैसा कमाना है। पढ़ाई भी आप करने जाते हैं तो यही उद्देश्य होता है कि बढ़िया डिग्री मिलेगी तो फिर अच्छी नौकरी मिल जाएगी। और अगर डायरेक्ट आप कमाने जा रहे हैं तब तो सीधा ही मोटिव हो गया कि आप कमाने ही गए। उसी प्रकार यूरोपीय भी इंडिया में आए थे पैसा कमाने के लिए। तो हुआ क्या था कि पहले तो यूरोपीय टर्की में आते थे और टर्की से इंडिया में आ जाते थे, तो ये हमारा स्थलीय मार्ग खुला हुआ था, यानी जो जियोग्राफिकल एरिया है वो ओपन था, आराम से आ जाते थे। लेकिन कुछ कारणों से टर्की में युद्ध की स्थिति बनी और ये जो टर्की वाला जो रीजन है, ये जो एरिया है, ये क्लोज हो गया, बंद हो गया। अब जब स्थल मार्ग बंद हो जाता है तो कोई रास्ता तो निकालना ही पड़ेगा। तो यूरोपियों ने क्या किया, सोचा कि चलिए हम समुद्री मार्ग से जाते हैं। तो बस यहीं से हमारा जो ये यूरोपियों का समुद्री मार्ग से आना था ये स्टार्ट हो गया। तो इसी कड़ी में सबसे पहले जो है पुर्तगाली, ये जो पुर्तगाली हैं ये समुद्री मार्ग से इंडिया आने की कोशिश कर रहे थे। लेकिन होता यह है कि ये इंडिया तो पहुंच नहीं पाते, क्योंकि अब पहली बार कोई काम करेंगे तो गलत भी हो जाता है। तो पहली बार समुद्री मार्ग से आ रहे हैं तो इंडिया पहुंचने की जगह ये पहुंच गए केप ऑफ गुड होप। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि केप ऑफ गुड होप पहुंचने वाले लोग कौन थे, तो वो पुर्तगाली थे। उसमें जो पहला व्यक्ति आया उसका नाम क्या था? उसका नाम था बार्थोलोमियो डियास।
ये नेक्स्ट स्लाइड में आपको लिखा हुआ मिल जाएगा, यहाँ सिर्फ आप पूरी बात को समझ रहे हैं। तो ये केप ऑफ गुड होप पहुँच गया बार्थोलोम्यू डियास, इंडिया तो पहुँच ही नहीं पाया। चलिए, तो पहला वाला तो व्यक्ति फेल हो गया, हो जाता है कभी-कभी, फेल भी हो जाते हैं। फिर इसके बाद नेक्स्ट व्यक्ति आया कोलंबस, नेक्स्ट व्यक्ति आया कोलंबस। कोलंबस ने भी स्टार्ट किया आना, और उस वो आया तो इंडिया की ओर, लेकिन वो इंडिया, क्योंकि भारत जो पूरी दुनिया है वो तो गोल है, तो वो इसी चक्कर में घूम करके नॉर्थ अमेरिका पहुंच गया। तो वो पहुंचना तो इंडिया जाता था, लेकिन पहुंच गया नॉर्थ अमेरिका, और इसी ने, इसी कोलंबस व्यक्ति ने नाम दिया वेस्ट इंडीज। तो अगर ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि वेस्ट इंडीज किसने नाम दिया था, तो कोलंबस ने दिया था। ये थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। अब जो लास्ट में हमारा व्यक्ति आएगा वो है, जिसका नाम आई होप कि आप सबको पता होगा, वास्को डी गामा। ये जब आया तो ये हमारे इंडिया में पहुंच गया, और ये इंडिया में सबसे पहले जो पहुंचा वो इस स्थान पर पहुंचा जिसे कि बोलते हैं कोची। और कोची में एक व्यक्ति है जमोरियन, उसने इसका स्वागत किया, जमोरियन ने। और एक क्वेश्चन यहाँ पे और बनता है कि जब वास्को डी गामा कोची पहुंचा, जमोरियन ने स्वागत किया, ये तो आप समझ गए, लेकिन अब ये आया तो इस हिंद महासागर से है ना, ये हिंद महासागर है, हिंद महासागर एच एम। तो यहाँ पर एक गुजराती नाविक होता है, उसने यहाँ पर इस वा-, वास्को डी गामा की हेल्प की, और उसकी हेल्प की वजह से ये कोची पहुंचा। तो उस व्यक्ति का नाम क्या है ये आपको कमेंट में बताना। अगर आप थोड़ी बहुत भी हिस्ट्री जानते तो मुझे भी तो पता चले ना, आप, आप पढ़ रहे हैं और मैं पढ़ा रही हूँ तो थोड़ा कॉपरेशन भी ज़रूरी है। मैंने आपको इतना बता दिया, अब आप इतना तो बता ही सकते हैं, मगर परेशान मत होइए, अगर आपको नहीं आएगा तो मैं कमेंट में इसका उत्तर ज़रूर दूंगी कि जो हिंद महासागर में कौन वो व्यक्ति है जिसने वास्को डी गामा की हेल्प की इंडिया तक पहुंचने में। लेकिन अगर आप जानते हैं तो कमेंट में ज़रूर बताएं। तो चलिए अब हम स्लाइड देख लेते हैं। तो जो मैंने बताया कि सबसे पहला व्यक्ति जो इंडिया आने की कोशिश कर रहा था लेकिन वो पहुंच गया केप ऑफ गुड होप, उसका नाम है बार्थोलोम्यू डियास। फिर कोलंबस आने की कोशिश कर रहा था, वो पहुंच गया नॉर्थ अमेरिका। और लास्ट में हमारे वास्को डी गामा जी आए समुद्री रास्ते से, जो कि पहली बार भारत फाइनली पहुंच गए। तीन व्यक्ति जिन्होंने भारत में आने की कोशिश की और लास्ट में जो सफल हुआ उसका नाम है वास्को डी गामा।
अब एक बात मैं आपको यहाँ पे और बता दूँ कि जो यूरोपीय थे वो भारत में आने की कोशिश कर क्यों रहे थे। अब ये तो आप समझ गए कि टर्की में प्रॉब्लम हो गई थी, ये रास्ता क्लोज हो गया था, इसलिए उनको समुद्र मार्ग से आना पड़ा और इसीलिए कहा जाता है कि यूरोपीय भारत में समुद्री मार्ग से आए और उन्होंने भारत की खोज की। खोज की मतलब नए रास्ते की खोज की। लेकिन ऐसा कर क्यों रहे थे वो? ऐसा करने के पीछे दो रीज़न थे। पहला रीज़न तो ये था कि जिस समय ऐसा चल रहा था उस समय पे जो यूरोप था वो कुछ मॉडर्न हो गया था, यानी वो आधुनिकीकरण पे चल रहा था और इंडिया उस समय सामान्य स्थिति में था। तो ऐसे में अब कोई नई नई चीज़ें अगर बनती हैं, जैसे आपके पास अगर नई कार आए या फिर नया मोबाइल भी आ जाए तो आपका मन तो करेगा ना उसको हमेशा चलाने का। वैसे ही यूरोप में उस समय जो समुद्री मार्ग में जाने के लिए जो डिवाइसेस होती हैं वो डिवाइसेस विकसित हो रही थी, जिससे कि रास्ता पता चलता है, नॉर्थ साउथ पोल वगैरह बताते हैं। आपने देखा होगा चुंबक की तरह होता है, अगर आपने फिजिक्स पढ़ी तो आपको पता होगा। और इसके अलावा व्यापार करने के लिए वहाँ वो भारत की ओर आना चाहते थे, मसालों की खोज के लिए आना चाहते थे। उसके पीछे भी एक रीज़न ये था कि वहाँ की स्थिति ऐसी नहीं है कि वहाँ पे मसाले उग सके, यूरोप की स्थिति, क्योंकि वहाँ पे आप जानते ही हैं कि जो बाहर के जो कंट्रीज़ हैं वहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है, जबकि भारत एक उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है में आता है, इसलिए यहाँ पर तो बहुत अच्छी खेती बाड़ी होती है और यहाँ पर मसालों का उत्पादन भी भारी मात्रा में होता है। तो बस ये दो तीन उद्देश्य थे जिसके कारण वो आना चाहते थे। एक तो जो आधुनिकीकरण की चीज़ें वहाँ पर बन रही थी उसका वो यूज़ करना चाहते थे, और सेकंड वो व्यापार करना चाहते थे, मनी कमाना चाहते थे और मसाले वगैरह और भी कई चीज़ें जो वहाँ पर नहीं उगती थी क्योंकि वहाँ का ऐसा वातावरण नहीं है, वहाँ का ऐसा एनवायरनमेंट नहीं है, तो इस वजह से इस सबको प्राप्त करने के लिए वो यहाँ आना चाहते थे। तो वो क्यों आना चाहते थे, वो किस प्रकार आए और पहली बार कौन आया, ये सब कुछ अगर आपको अब तक समझ में आ गया है तो बताइएगा कि कैसा लग रहा है आपको वीडियो। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब हम इसी क्रम में देखेंगे कि सबसे पहले कौन आया। यहाँ पर ये एन का मतलब है नेविगेटर, नेविगेटर मतलब नाविक, और यहाँ पर ये सी का मतलब है कंपनी, कंपनी। तो जो ये वाली, जो ये ग्रीन कलर से आप देख रहे हैं, ये सारी कंपनियों के क्रम है, और ये जो ब्लैक कलर का है नाविक के क्रम है। मैंने हिंदी इंग्लिश दोनों को लिखा है ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो और दोनों प्रकार के स्टूडेंट्स आराम से पढ़ पाएँ। अब जो डबल बार लिखा है मैंने वहाँ पर उसको डबल नहीं किया है, जैसे पुर्तगाली है, यहाँ भी, भी पुर्तगाली है तो एक बार ही लिख दिया पोर्टुगीज, तो आप समझ जाएंगे आराम से, इतना तो I hope कि आप समझ पाए होंगे। तो नाविक में सबसे पहले आए डच, फिर आए अंग्रेज ब्रिटिश, फिर आए डैनिश, फिर आए फ्रांसीसी और उसके बाद आए स्वीडिश। ये क्रम क्यों बता रहे हैं? क्योंकि एग्जाम में क्रम पूछा जाता है। कई बार आपको डच, अंग्रेज, डैनिश, फ्रांसीसी, स्वीडिश वो अलग-अलग लाइन से लगाकर दे देंगे और आपसे पूछेंगे कि सबसे पहले भारत में नेविगेटर्स के आने का क्रम बताइए। अब यहाँ पे फोकस कीजिएगा कि उन्होंने नेविगेटर पूछे, यानी यूरोपीय जो आ रहे हैं उनके बारे में पूछा, या जो उन्होंने पहले कंपनियाँ बनाई उनके बारे में पूछा, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा चेंज है। चेंज क्या है कि पुर्तगाली पहले आए, पुर्तगाली ने पहले कंपनी बनाई, ये तो ठीक है, लेकिन सेकेंड नंबर पे डच आए, लेकिन डच ने तीसरे नंबर पे जाकर के कंपनी बनाई है, और जो अंग्रेज तीसरे नंबर पे आए थे उन्होंने दूसरे नंबर पे ही कंपनी बना ली। अब अंग्रेज थोड़ा जल्दी जल्दी काम करने में थे, इसीलिए तो इतने दिन शासन किया उन्होंने, इसीलिए तो भारत को इतने दिन गुलाम रखा। कुछ तेज होंगे तभी तो ऐसा कुछ काम कर पाएँगे ना। तो बस यहाँ पे आपको ये फोकस करना है कि नाविकों में पुर्तगाली आए, फिर डच आए, फिर अंग्रेज आए, लेकिन कंपनी बनाने के क्रम में पहले पुर्तगालियों की कंपनी बनी, फिर अंग्रेजों की कंपनी बनी, फिर डच की कंपनी बनी। उसके बाद तो सारे सेम हैं। डेनिश आए, डेनिश ने अपनी कंपनी बनाई, फ्रांसीसी आए, फ्रांसीसी ने अपनी कंपनी बनाई, और स्वीडिश आए, स्वीडिश ने अपनी कंपनी बनाई। आई होप कि ये क्रम आपको समझ में आ गया है, और मेरे साथ साथ अगर आप इसको रिवाइज कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, बोल रहे हैं, तो याद भी हो गया होगा। तो चलिए अब हम एक एक कंपनी और एक एक यूरोपिया के बारे में थोड़ा सा जानेंगे, उन पॉइंट्स को पकड़ेंगे जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले कौन आए थे? पुर्तगाली। तो जाहिर सी बात है हमें पुर्तगाली पोर्टुगीज के बारे में तो समझना पड़ेगा। अब इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आएँगे एग्जाम में तो पता तो होना चाहिए। तो चलिए हम देख लेते हैं। देखिए पुर्तगाली में सबसे पहला क्वेश्चन तो यही है कि पुर्तगाली ही जो वास्को डी गामा था, वास्को डी गामा भारत आया ये तो आप जानते हैं, लेकिन वास्को डी गामा एक पुर्तगाली था, वो सबसे पहले आया 1498 में, चौदह सौ अट्ठानवे में। और वास्को डी गामा जब भारत आया और उसने यहाँ पे व्यापार किया तो उसको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो गया, साठ गुना तक उसको लाभ हुआ। समझ लीजिए कितना ज़्यादा फ़ायदा। इसीलिए भारत को सोने की चिड़िया बोलते हैं कि उस टाइम पे भारत इतना समृद्ध था, इन अंग्रेजों ने तो सारा का सारा बेकार ही कर दिया है। चलिए खैर, तो वास्को डी गामा सबसे पहले आए और उन्होंने जब देखा कि यहाँ बहुत ज़्यादा प्रॉफिट है भारत में, तो जो ये वापस अपने पुर्तगाल गए तो उन्होंने इन्होंने वहाँ पे जाकर वहाँ के जो प्रिंस हैं उनका नाम है हेनरी। हेनरी जो प्रिंस हैं उन्हें बताया कि भारत में व्यापार करने का बहुत ज़्यादा लाभ है और वहाँ पर बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। तो हेनरी ने जो हेनरी ने सोचा कि ये तो बहुत अच्छी बात है, अगर इतना ही फ़ायदा है तो चलो वहाँ पर कंपनी बना देते हैं। और उन्होंने यहाँ पर पुर्तगाल ने पहली कंपनी बनाई एस्टाडो द इंडिया, जिस कंपनी का नाम रखा गया है एस्टाडो द इंडिया। और ये एक सरकारी कंपनी थी, गवर्नमेंट कंपनी थी। अब हेनरी जी बना रहे हैं और हेनरी जी वहाँ के प्रिंस है। अब भारत के बाहर तो कई जगह पर प्रिंस वगैरह होते हैं ना, भारत में जैसे गवर्नमेंट की सरकार की सब चलती है, वैसे वहाँ पर प्रिंस वगैरह की चलती है, राजा महाराजाओं की चलती है। तो वो जो भी काम करेंगे वो गवर्नमेंट ही होगा, सरकारी होगा। तो सरकारी कंपनी बनाई जिसका नाम रखा एस्टाडो द इंडिया। और इसका जो पहला हेडक्वार्टर इन्होंने खोला वो खोला कोची में। हेडक्वार्टर जो पहला इन्होंने खोला अपनी कंपनी का वो खोला कोची में। और जो सबसे पहले इस कंपनी के गवर्नर बने उनका नाम है फ्रांसिसो, फ्रांसिस्को डी अल्मेडा, और इनका कार्यकाल रहा 1505 से 1509 ईस्वी तक। तो ये इतना आप समझ पाए कि पहले आए ये, इन्होंने जाके बताया वहाँ के प्रिंस को, प्रिंस जी ने देखा बड़ा फायदा है तो उन्होंने यहाँ पे सरकारी कंपनी बना दी, उसका हेडक्वार्टर कोची को बना दिया और अपने पहले गवर्नर फ्रांसिस्को डी अल्मेडा जी को वहाँ पर नियुक्त कर दिया। अब आगे क्या होता है, आगे ये होता है कि अब ये जो फ्रांसिस्को डी अल्मेडा जी आए हैं ये कुछ ना कुछ काम तो करेंगे जब आए हैं तो। तो इन्होंने यहाँ पर नीले जल की नीति निकाली, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं ब्लू वाटर पॉलिसी। ये पॉलिसी क्या है? ये पॉलिसी ये है कि ये जो भारत है, ये भारत में जो समुद्र के किनारे के बिल्कुल क्षेत्र है, यहाँ पर छोटे-छोटे इन्होंने, अ, रहने की चीज़ें बना दी। मतलब रहने की चीज़ें मतलब जैसे समुद्र से जब ये लोग जाएँ तो इनका यहाँ पे ठिकाना हो, इस तरीके की चीज़ें बना दी, इस तरीके के क्षेत्र बना दिए। और इसी पॉलिसी को कहा गया नीले जल की नीति या नीले जल की, ए, ब्लू वाटर पॉलिसी। सॉरी, ये गति नहीं है, ये नीति है, थोड़ा सा यहाँ गलत हो गया है, आप इसको ठीक कर सकते हैं। उसके बाद अब ये फ्रांसिस्को डी अल्मेडा जी ने तो ये काम किया, इसके बाद सेकंड जो गवर्नर आए फ्रांसिस, फ्रांसिस्को डी अल्बुर्क, इनका कार्यकाल रहा 1509 से 1515। ये क्या है, ये जो है पुर्तगाली कंपनी जो स्टार्ट ऑफ द इंडिया कंपनी बनाई, इसके वास्तविक संस्थापक कहे जाते हैं, रियल फाउंडर। तो ये क्वेश्चन बड़ा फंसाता है कि पहले आए तो अल्मेडा जी थे, लेकिन जो वास्तविक संस्थापक है, रियल फाउंडर है पुर्तगाली कंपनी के, उनका नाम है अल्फांसो डी अल्बुर्क। क्यों? क्योंकि इन्होंने बहुत सारे काम किए। इन्होंने क्या किया, पहला तो इन्होंने भारतीय महिलाओं की शादी पुर्तगालियों से कराया। अब ऐसा कराने में तो आप समझते हैं कितना फ़ायदा है। अब आप देख ही रहे हैं आजकल दहेज प्रथा चलती है तो लोग क्या ही करते हैं, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं। मतलब कहने का है कि वो शादी करा के अपना संबंध बना के अपने व्यापार को और बढ़ाना चाहते थे, मैरिज विद इंडियन वुमेन्स। तो ये ऐसा काम किया और अपनी पकड़ को और मजबूत बनाया। अब ऐसा काम करेंगे तो वास्तविक संस्थापक तो बनेंगे ना, कंपनी को बढ़ाने के सारे काम करेंगे तो वास्तविक संस्थापक तो बनना ही है। इसके साथ इन्होंने किया हारमूज और मलक्का जल संधि पर कब्जा कर लिया। भारत में कई प्रकार के, अब जल के किनारे पूरा भारत का निचला क्षेत्र है तो यहाँ पर कई जल संधियाँ हैं, तो उन जल संधियों में से जो मलक्का जल संधि और हारमूज जल संधि है उस पर कब्जा कर लिया किसने, अल्फांसो डी अल्बुर्क ने। और इसके साथ ही 1510 में इन्होंने गोवा पर नियंत्रण कर लिया, यानी गोवा पर कब्जा कर लिया, गोवा को अपने अधिकार में ले लिया। तो ये अभी तक पुर्तगालियों से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जिसमें हमने दो गवर्नर्स के बारे में जाना, एक तो अल्मेडा और एक अल्बुर्क। तो ये हमने पहला पुर्तगाली को कंप्लीट किया है सिर्फ, अभी हम एक एक को कंप्लीट करेंगे और जो भी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जैसे क्वेश्चन बनते हैं सिर्फ उतना ही उतना में देखेंगे जो प्री में आना है।
तो पुर्तगाली को हमने कवर कर लिया, अब हम इसके बाद डच को, अंग्रेज को, फ्रांसीस फ्रांसीसी को और थोड़ा सा डैनिश को भी देखेंगे। स्वीडिश से तो क्वेश्चन नहीं बनता तो इसे नहीं देखेंगे, ये तो बस हमें क्रम में जानना था। तो अभी तक आपको मेरी पढ़ाई पढ़ाने का तरीका कैसा लगा और हिस्ट्री थोड़ी ईजी लगी कि नहीं लगी, समझ में आई कि नहीं आई, मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। और अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो SUBSCRIBE करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank You.